हेलो दोस्तों मेरा नाम अभिशेक है मध्य प्रदेश एंप्लाई से लिल्टेट एक जरूरी अपडेट है कि 8 दिसम्बर को आज 7 दिसम्बर है 8 दिसम्बर को दिल्ली में एक बहुत बड़ा प्रदेशन होगा मध्य प्रदेश के अर्विडियो बनाया था और बताया था कि जो अमत्र प्रदेश के गर्मिड एंप्लाईज हैं अब वो दिल्ली जाएंगे वहीं पे दूसरी तरफ भी रिसेंट में मैंने आपके सामने एक वीडियो लाय था बताया था कि MP के जो पिंशनर्स हैं वो MP में ही कल हरताल पे थे कल उनका प्रदरेशन था क्यों से सामान ड दोस्तों इस बार की बड़ी अपडेट यह है कि पुरानी पेंशन बहाली की मांग तो हमेशे चली रही है जितने भी संगे सभी करी रहे हैं लीपिकों की जो वेतन विसंगती है इसको बहुत प्रियोटी दी गई है बहुत बड़ा मुद्दा बनाया गया है और इस सच में और काफी फेवर वाली बात है कि जो मद्र प्रदेश के लिपिक संग के कैडर के जो प्रांता देख्ष है वही संयुक्त मोचा के भी प्रांता देख्ष है तो इसके लावा सीपी सीटी के रिगार्डिंग है परिविक्षावधी के रिगार्डिंग है पुरानी पेंशन अ यहां पर रखा जाएगा अब लाख पदों पर भरती की बात चल रही है कितने सारी विकेंजी जा रही है लेकिन वहीं पर समविदा पर और कुछ आउट्सोर्स से भी लोग भर कर रहे हैं तो उनको नीमित करने की बात कही गई है और जो कितने महीने का आपका एरियर है डेनस कहीं न कहीं आउट्सोर्स की टोटली प्रथा चालू कर दी गई है इवन जो ड्राइवर्स हैं उनको अगर कोई बहुत जरूरी हो तब ही नहीं मिर भर्टी की जाए नहीं तो आउट्सोर्स से काम चलाना ऐसा बात कही गई है और जिसे आप ठेक अप इवर्टी भी बोलते हैं दूसरी बात यह है कि अक्सर यह देखा जा रहा है कि जो रिटार हो जाते हैं तो उनको सम्विदा नियुक्त दे जाती है जिसे कि एक जिसको वो पोस्ट मिल जानी सही है उसको नहीं मिल पाती तो इसकी कहीं कहीं खिलाफत किये गई है उसके अलावा जो सिक्षक संवर की बहुत सारी मागें हैं उसको पूरा करने की बात कही गई है HR ये बढ़ाने की बात और साथ ही साथ जिनको वहान बगएर मिलता है तो उसके जलानसिस उसको बढ़ाने की बात कही गई है HR ये बहुत बड़ा मुद्दा है ये outdated है अब देखे जो पहले मैंने बोला तो पुराने पिंशन अगर बहाल होती है तो इसकी बात कही गई किसे रोका जाए बंद किया जाए तो बाएद भी टूटल मागे रहेंगी और अब देखते हैं क्या होता है आठ तारीक के बाद वैसे मद्यप्रदेश का जो अभी विंटर सेशन रहेगा विदान सभा का वह भी संपन हो जाएगा तो इस महीन के इंट तक आपको काफी सारी सीज जानने की मिलेंगी और जो फ्यों को दोस्तों अपडेट्स मैं आपके सामें लाता रहूंगा आप आप सार बेंड़ी का धन्यवाद